हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम क्लास फर्स्ट की इंग्लिश की बुक की पोम Ahappy ChildCh-1EnglishMarigoldClass-1 एक हैप्पी बच्चे के बारे में जानेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। Enjoy this poem. देखिए इस पोम में एक Happy Child है जिससे रिलेटेड ये पोम है, ठीक है। My house is red a little house. मेरा जो हाउस है वो रेड है, एक छोटा सा प्यारा सा घर। Ahappy ChildCh-1EnglishMarigoldClass-1 am I, और मैं एक ही बहुत ज़्यादा ही खुश बच्चा हूँ। जैसे आप सभी बच्चे खुश रहते हैं उसी तरीके से ये भी एक खुश बच्ची है। I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry. और मैं हंसती हूँ, पूरे दिन खेलती रहती हूँ और मैं कभी मुश्किल से हार्डली ही रोती हूँ। I have a tree, a green green tree, to shade me from the sun, and under it I often sit when all my play is done. ये कह रही है कि मेरे पास एक ट्री है, ये रहा जिस पर ये झूला झूल रही है। अ ग्रीन ग्रीन ट्री, कैसा ट्री है? ग्रीन ग्रीन, हरे रंग का ट्री है। To shade me from the sun, और ये मुझे सूरज से छाया देता है, सूरज की धूप से बचाता है। And under it I often sit, और मैं इसके नीचे अक्सर बैठा करती हूँ। When all my play is done, जब मेरे सारे खेल मैं खेल चुकी होती हूँ, ख़त्म कर लेती हूँ, खेल करके थक जाती हूँ, तब मैं कहाँ बैठती हूँ? अपने इस ट्री के नीचे बैठती हूँ। तो बच्चों कैसी लगी आपको ये पोम? क्या आप लोग भी इस तरीके से खेल कर पेड़ के नीचे बैठा करते हैं? हमने ये जाना इस पोम से कि हमें भी इस बच्ची की तरह खुश रहना चाहिए। आप सबको भी इस बच्चे की तरह एकदम हैप्पी हैप्पी रहना चाहिए और कभी भी रोना नहीं चाहिए। चलिए देखिए न्यू वर्ड्स इससे सीखते हैं। क्राई, क्राई मीन्स रोना, डे मीन्स दिन, रेड मीन्स लाल रंग और सन मीन्स सूरज। चलिए let's read. The sun shines in the sky. Sun कहाँ पर चमकता है? स्काई में। I have a red pen, मेरे पास एक रेड पेन है। Read and match the words with the pictures, draw a line. यहाँ पर आपको क्या करना है? रीड करना है पहले और फिर पिक्चर्स से वर्ड को ड्रॉ मैच कर देना है, एक लाइन बनानी है, ठीक है। तो देखिए I am a boy, मैं एक लड़का हूँ। I am a girl, मैं एक लड़की हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या लिखा हुआ दिख रहा है? बॉय, ठीक है। तो देखिए ये रहा बॉय, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, बॉय से इसे मैच कर देंगे। Read and match the word with the pictures. तो फिर आपको क्या करना है, इसे मैच करना है। ये देखिए ये है बॉय, ठीक है। I am a girl, ये क्या है? लड़की, ठीक है। और ये भी एक लड़की है, तो इसे इससे मैच कर देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फन विद कलर्स। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, what is the colour of the happy child's house. यहाँ पर आपको कलर भरने हैं, राइट कलर भरने हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको दिखाया है what is the colour of the happy child's house. तो आप देखेंगे कि हैप्पी चाइल्ड के हाउस का कलर क्या है, तो आप यहाँ पर कलर भर देंगे। तो हैप्पी चाइल्ड के हाउस का कलर रेड है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रेड कलर भर रही हूँ। इस तरीके से आप भी इस बॉक्स में भर देंगे, ठीक है। What is the colour of your house. अब आपके घर का कलर क्या है, मान मेरे घर का कलर ब्लू है, आपके घर के कलर जो भी होगा वो आप भर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से what is the colour of the tree, tree के कलर कैसा है, ग्रीन, तो ये हम यहाँ पर ग्रीन कलर भर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है what is the colour of the sun. Sun का कलर पूछा है तो हम यहाँ पर येलो कलर भरेंगे। सन का कलर कैसा होता है, येलो, ब्राइट सन, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से आप भी कलर भर सकते हैं। अब नेक्स्ट है is there a tree growing near your house. क्या आपके घर के पास कोई ट्री उग रहा है या आपने उगाया है? Tell us about the tree, it is big और स्मॉल। हमें बताइए कि वो ट्री बिग है या स्मॉल है, छोटा है या बड़ा है। तो इसे आप देखेंगे अपने आसपास, उस ट्री, देखेंगे कि कैसा ट्री है, तो फिर आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। Do you like the tree, क्या आपको ट्री पसंद है? What is the name of the tree, और उस ट्री का नेम क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। Are many kinds of houses, circle the ones you have seen. यहाँ पर आपको तरह तरह के घर दिखाए हुए हैं, आपको उस पर सर्कल बनाना है जो आपने देखा है, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने हट देखा है तो आप हट के ऊपर सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये डॉट डॉट दिए हैं, इन्हें ऐसे कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने इग्लू हाउस देखा है तो आप उससे ड्रॉ, कर, इस सर्कल को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने फ्लैट्स देखे हैं तो आप इसे, ये जो डॉट दिए हैं इस तरीके से कर सकते हैं ड्रॉ, ठीक है। और अगर आपने बंगलो देखा है तो आप उसे भी सर्कल कर सकते हैं, जो आपने देखा है आप उस पर सर्कल करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है draw your house here and talk about it. यहाँ पर आपको अपना घर ड्रॉ करना है, जैसा भी आपका घर बना हुआ है आप उसे ड्रॉ कर सकते हैं इस तरीके से। जैसा भी आपका घर दिखता है आप उसे ड्रॉ कर लेंगे आपके हिसाब से, जैसा वो दिखाई देता है।
जैसे मान लीजिए कि हमारा घर इस तरह से दिखता है तो मैं इस तरीके से ड्रॉ कर सकती हूँ। बाकी जिस तुम्हारा जैसा घर दिखता होगा आप वैसा ड्रॉ कर सकते हैं। How do you feel, आप कैसा महसूस करते हैं, हैप्पी या फिर सैड? तो ये देखिए हैप्पी या फिर सैड, ये है हैप्पी और ये है सैड। सैड मतलब दुखी और हैप्पी मतलब खुश। Draw and say when you get a new dress, अगर आपको कोई न्यू ड्रेस मिलती है तो आप क्या, आपको कैसा फील होता है? हैप्पी। मुझे तो हैप्पी फील होता है, आपको भी हैप्पी फील होता है, ठीक है। तो आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अब व्हेन यू गेट हर्ट, अगर आपको चोट लग जाती है तो आपको कैसा फील होता है? सैड, ठीक है। When you share your things, जब आप किसी के साथ अपनी चीज़ें शेयर करते हैं, बांट कर इस्तेमाल करते हैं, तो आप कैसा फील करते हैं? Yes, very good, happy. और आप यहाँ पर हैप्पी फेस ड्रॉ करेंगे। व्हेन यू आर इल, जब आप बीमार होते हैं तब आप कैसा फील करते हैं? सैड, क्योंकि बीमार होने पर तो कोई खुश नहीं होता। ये लीजिए, आप इस तरीके से लिखेंगे और ड्रॉ करेंगे। अब नेक्स्ट है बच्चों, draw lines from the house to the people who live in your home. यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ये आपका घर है, ठीक है, ये लिखा हुआ है my home, ठीक है, और उसमें आप हो ये, ठीक है। अब आपको लाइंस ड्रॉ करनी है जो जो पीपल आपके घर पर रहते हैं, जो भी लोग। जैसे ये देखिए, अगर आपके घर पर आपके फादर, मदर, सिस्टर और ब्रदर रहते हैं तो आप इनको इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके साथ दादा और दादी, आपके ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर भी रहते हैं तो आप उसमें भी लाइन इस तरीके से ड्रॉ करेंगे और इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। ये बहुत ही सिंपल है और इजी है, आप अपनी बुक में ड्रॉ कर सकते हैं। ओके बच्चों, तो आशा करती हूँ आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.